हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए अभी मैं आप लोगों को 3D Logo बताने जा रहा हूँ coreldraw में। सो अभी क्या है, एक पहले एक एलिप्स टूल ले लेता हूँ। कंट्रोल पकड़ के आप ड्रैग कर लो। कंट्रोल से क्या होता है, एग्जैक्ट सर्कल बनता है। सो अभी क्या है, एक ऐसे थोड़ा ओवल ले लेता हूँ। चाहे तो इसको आप क्लिक करके और एक बार क्लिक करेंगे तो ऐसे रोटेशन का आता है। तब आपको क्या करना है, इस पॉइंट को लेके ऐसे लेके आप क्या है स्क्यू भी कर सकते हैं। हाँ, अभी थोड़ा रोटेट कर लेता हूँ ऐसे। इसको क्या करो, अभी इधर का सर्कल का हाफ, हाफ के लिए एक लाइन ले लेता हूँ। पहले एक सर्कल से थोड़ा बड़ा करके ये लाइन और ये सर्कल सेलेक्ट करके आप क्या करो, ई और सी बोल दो तो सेंटर हो गया। इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ऐसे कि इस तरह आप क्या है ऐसे सेट करके इसको क्या है और थोड़ा छोटा कर लो। सो इतना करके अभी मैं इसको बैक, बैक माइनस फ्रंट करता हूँ। इसको सेलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करो तो कट होके गया। सो अभी क्या है, सेम टू सेम इधर करने से अच्छा मैं वे क्या करता हूँ, अभी ये सर्कल लाइन और ये सर्कल लेके बैक माइनस फ्रंट कर दो तो ये कट होके गया। सो अभी इसको क्या है, कंट्रोल के बोलता हूँ। कंट्रोल के से क्या होता है, ब्रेक होता है। ब्रेक करके ये हाफ सर्कल है, इसको निकाल देता हूँ। अभी इस, इस जो अभी ये बना है इसको मैं क्या करता हूँ, इस पॉइंट से कंट्रोल पकड़ के इस तरफ लेना है, यानी फ्लिप होता है वो। जैसे ही फ्लिप होता है इसको माउस राइट क्लिक कर दो। राइट क्लिक करने के बाद अभी अलाइनमेंट में क्या करता हूँ, वर्टिकल अलाइनमेंट लेता हूँ, यानी इसके अपोजिट में आ गया वो। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके आप क्या करो, वेल्ड कर लो। अगर हम दो बार इसको ऐसे करेंगे तो क्या है, वो ठीक से नहीं होता है। ऐसा फ्लिप करके करेंगे तो सेम इधर जो है वही सेम आ गया इधर। ओके, अभी इसको क्या है, एक कलर दे देता हूँ, कौन सा भी कलर दे दो आप। देने के बाद अभी इसको क्या है, इधर एक्सट्रूड करके एक टूल है, एक्सट्रूड, extrude tool को लेके ऐसे क्लिक करके ऐसे ट्रैक करता हूँ तो क्या हो रहा है, ऐसे एक्सट्रूड हो रहा है। एक्सट्रूड आपको जितना आपको चाहिए उतना आप कर सकते हैं ऐसे। अभी ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को ऐसे बीच में लाता हूँ, यानी अभी सेंटर से हुआ है तो सेंटर में आ गया। ओके, आप डिस्टेंस आप इधर भी आप दे सकते हैं, डिस्टेंस आपको जितना चाहिए उतना आप दे सकते हैं। अभी थोड़ा मीडियम रखता हूँ, रख के इसको क्या है, अभी इधर भी थोड़ा पोर्शन आया हुआ है, इस तरह आना चाहिए। सो अभी इसको क्या करता हूँ, अभी ब्रेक कर लो आप, इसको क्या है ब्रेक कर लो। ब्रेक बोलने से क्या हो गया, ये सब अलग हो गया। ब्रेक करने के बाद इसको अनग्रुप बोलना है। कंट्रोल यू बोले तो क्या हुआ, अनग्रुप हो गया, ये सब सेपरेट हो गए। ओके, सो इसको अनडू कर लेता हूँ। अभी क्या है, इसको इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ।
इंटरेक्टिव फिल टूल लेके इसको ऐसे ड्रैग करो आप, ड्रैग करके ये अभी नहीं तो इधर से ऐसे ले लो। सो इसको क्या है ब्लैक कलर दे देता हूँ, यानी इधर ऐसे ग्रेडेशन ऐसा ये लग रहा है अभी। ओके, आपको जितना जैसा एंगल चाहिए वैसे एंगल आप सेट कर सकते हो। अभी इसको क्या है, इस पॉइंट को थोड़ा अंदर की तरफ लेता हूँ। ओके, सो अभी इधर, अभी इधर सेम चाहिए। अभी इसको आप क्या है ऐसे राइट क्लिक पकड़ के ऐसे ला के इसके अंदर छोड़ देना। छोड़ने के बाद इसको कॉपी फिल बोल सकते हैं, लेकिन फिर से इसको क्या है कलर थोड़ा एंगल चेंज हुआ है, इस एंगल को क्या है फिर से इस टूल से क्या है आप ऐसे चेंज कर सकते हो, ऐसे भी आप कर सकते हो, नहीं तो नया नया ऐसा ग्रेडेशन आप ड्रैग करके भी दे सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, सो अभी इधर जो पोर्शन है इसमें आता हूँ, इसको भी थोड़ा क्या है ऐसे ग्रेडेशन दे देता हूँ। ओके, इसको ब्लैक कर लो आप, ब्लैक करके ऐसे दे देता हूँ थोड़ा। ओके, थोड़ा उसको एक एंगल जैसा दे के दे देता हूँ। ओके, सेम वही क्या है इधर भी सेम टाइप कर लेना आप। ओके, इसको जो एंगल आपको चाहिए वैसे एंगल आप सेट कर लो। सो इतना होने के बाद अभी क्या है, इसको अगर मैं लाइन निकाल भी दिया तो ऑब्जेक्ट आपको दिखेगा। इसको सब सिलेक्ट करके क्रॉस मार्क पे आप राइट क्लिक करो तो ये लाइन नहीं दिख रहा है, फिर भी क्या है आपको थोड़ा 3D दिख रहा है अभी ये। ओके, अभी के लिए अंडू करता हूँ। सो अभी नेक्स्ट आप क्या करो, इसको अभी एक सर्कल लेता हूँ, कंट्रोल पकड़ के एक सर्कल ले लो, इन दोनों को सिलेक्ट करके ई एंड सी बोल देना। बोल के अभी क्या है इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। सो इस पॉइंट को लगना चाहिए वो, अभी इस पॉइंट को इधर शिफ्ट के साथ करेंगे तो ठीक हो जाएगा। अभी इसको क्या है ब्लैक कलर देके पेज डाउन करता हूँ, यानी अभी जो ब्लैक बॉल है उसको ये ऐसे पकड़ के रखा है वैसा दिख रहा है आपको। ऐसे तो कुछ अल्फाबेटिक भी आप कर सकते हैं। सो अभी क्या है इसको थोड़ा शाइनिंग देना है बोले तो इसको हम ग्रेडेशन भी दे सकते हैं। अभी इसमें क्या करता हूँ, इधर आके फाउंटेन फिल में आता हूँ। फाउंटेन फिल में आके इसको आप क्या करो, कस्टम में आके इधर इस पॉइंट को क्या है ऐसे ब्लैक दे देता हूँ, ब्लैक यानी रिच ब्लैक देता हूँ। ओके, ये क्या है, ये नॉर्मल ब्लैक है, इसको रिच ब्लैक दे देता हूँ। रिच ब्लैक दे के इसको इस पॉइंट को क्या है थोड़ा ग्रे रखता हूँ। ग्रे रख के इसको क्या करो रेडियल बोलता हूँ, ओके बोल दो। सो अभी क्या हुआ, ये थोड़ा बॉल जैसा लग रहा है अभी। ओके, सो अभी इसको क्या है, अभी अभी ये नॉर्मल दिख रहा है। सो इसको थोड़ा ग्लेजी करना है। ओके, सो ग्लेज जैसा लगना चाहिए, शाइनिंग दिखना चाहिए। अभी फ्री हैंड टूल में आके क्या करो, बी स्प्लाइन करके एक टूल है, इसको आप क्लिक करके आप क्या करो ऐसे थोड़ा एज पे ले लेना ऐसे। ओके, जितना डिस्टेंस आपको जैसा चाहिए वैसे आप इधर ले लो। बाद में भी आप इसको थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसे ले लेता हूँ।
ओके, इस तरह क्या है ऐसे लेके इसको आप क्या करो, थोड़ा नज़दीक से ही लेता हूँ, ऐसे एज पूरा एज पे नहीं लेना है, थोड़ा इस तरफ लेके इधर क्लिक कर देता हूँ। सो यानी ये ज्वाइन हो गया। सो इसको थोड़ा ऐसे ऊपर लेता हूँ ऐसे। ओके, इसको आप क्या करो, वाइट कलर दे दो, आउटलाइन निकाल देता हूँ, उसका आउटलाइन निकाल दिया। बाद में आप चाहे तो आप क्या है ऐसे बीस प्लान से भी आप कर सकते हो। अभी क्या है शेप टूल से कर लेता हूँ मैं। इसको क्या है थोड़ा सेट कर लो आप, ऐसे थोड़ा जूम करके एज पे वगैरह ऐसा लाना है बोले तो आप ऐसे ला सकते हैं। ओके, थोड़ा आपको जैसा ये करना है वैसे एडजस्ट कर लो आप। सो इसमें ऐसे लेता हूँ, सो इसको थोड़ा कर्व कर लेता हूँ। ओके, सो ऐसा हो गया। सो इधर कुछ कहीं पे आपको थोड़ा ज़्यादा कम लग रहा है तो आप थोड़ा मूवमेंट करके आप सेट कर लो इसको। ओके, ऐसे लेता हूँ। ओके, सो इतना करने के बाद अभी क्या है, इसको कलर तो दिया हुआ है, वाइट कलर दिया है मैंने। सो अभी इसको ट्रांसपेरेंसी टूल लेता हूँ। ये क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल है। इस टूल से ऐसे आप ड्रैग कर लो इधर। सो ये क्या हुआ, ट्रांसपेरेंट हो गया। अभी देखो आपको थोड़ा ग्लेज जैसा लग रहा है, ओके, शाइनिंग लग रहा है। ओके, सो इसको क्या है ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ, इसको और थोड़ा अंदर लेके आओ। सो इसको लाके और थोड़ा डिस्टेंस वगैरह आपको जैसा चाहिए वैसे सेट कर लो आप। बाद में इसको और एक एक इधर लेके आता हूँ, डुप्लीकेट करके फ्लिप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों बोल देना। ओके, दोनों बोल के इसको आप इधर से ऐसे सेट कर लो आप। ओके, इतना होने के बाद अभी क्या है, इसको इसमें थोड़ा ट्रांसपेरेंसी थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, थोड़ा डिस्टेंस क्या है थोड़ा कम कर लेता हूँ इसे। ओके, इस तरह क्या है आप सेट कर सकते हैं। अभी थोड़ा इसको एंगल थोड़ा कम कर लिया मैंने। ओके, सो इसको और थोड़ा शार्प दे देता हूँ, थोड़ा वाइट ज़्यादा लग रहा है। ओके, थोड़ा ग्लेज लगता है वो। ओके, सो अभी इतना होने के बाद अभी क्या है, इसमें सब सिलेक्ट करके आउटलाइन निकाल दो आप। ओके, पूरा आपको ग्लेज जैसा लग रहा है। ओके, अगर चाहे तो आप इसमें और एक डुप्लीकेट करके इसमें शाइनिंग जैसा भी आप कर सकते हैं और भी। सो इसको क्या है इधर इतना होने के बाद अभी इसको क्या है ऐसे इसको भी अभी तो थोड़ा हैंग हुए जैसा लगना चाहिए, जैसे अभी हवा में खड़ा है वैसा लगने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक आप शैडो क्रिएट कर दो। इसको शैडो कैसे क्रिएट कर, इन सबको सिलेक्ट करके अभी ग्रुप करता हूँ। ग्रुप है, अभी एक सर्कल ले लेता हूँ। सर्कल लेके इसमें क्या करो आप, इधर ग्रेडिएशन में आता हूँ, फाउंटेन फिल में आके इसको कस्टम में आके इसको क्या करो आप, रेडियल बोल दो।
रेडियल बोल दिया। सो अभी क्या हुआ है, वाइट अंदर है, ब्लैक बाहर है, तो जगह चेंज कर लेना आप। इधर मैं वाइट कर देता हूँ, इधर क्या है ब्लैक कर लेता हूँ। सो ये रेडियल है। अभी इस पॉइंट को डबल क्लिक करो और थोड़ा अंदर की तरफ ले लो तो वो सर्कल थोड़ा कम होता है, इसको ओके बोल देता हूँ। सो ऐसा हो गया। अभी इसका जो आउटलाइन है, आउटलाइन को निकाल देता हूँ। आउटलाइन निकाल के आप क्या करो, इसको कन्वर्ट टू बिटमैप बोलो। कन्वर्ट टू बिटमैप करेंगे तो ये क्या हो गया, बिटमैप हो गया। ओके, चाहे तो इसको आप आर जी बी रखो और थोड़ा रिच आता है तो इस, इसको इतना रख के अभी क्या है इधर थोड़ा ऐसे फ्लैट कर लेता हूँ। सो इसको, इसको आप क्या करो, पेज डाउन कर लो, नीचे जाएगा। सो इसको ऐसे नीचे ले लो, ऐसे ऐसे लेके अभी आप इधर रख सकते हैं ऐसे। ओके, जैसे अभी हवा में ये खड़ा है वैसे लग रहा है। ओके, सो इसको थोड़ा अभी बहुत बड़ा हो गया है, इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। छोटा करके और थोड़ा नीचे ले लो ऐसे, जैसे भी ये हैंग हो रहा है वैसा दिख रहा है। ओके, और भी इसमें थोड़ा आपको ये परसेंटेज थोड़ा कम ज़्यादा करना है तो आप क्या है इसको ऐसे लेके इसको ट्रांसपेरेंसी भी बोल सकते हैं, इन्फॉर्म ट्रांसपेरेंसी ला के इन्फॉर्म बोलता हूँ, थोड़ा इन्फॉर्म बोल के इसको ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा कम कर सकते हैं। वैसे हम कन्वर्ट टू बिटमैप बोल के भी कर सकते हैं शेडो। अभी एक टाइप ये हो गया। और एक, एक तरीका क्या है, अभी एक सर्कल लेता हूँ, सर्कल लेके इसको क्या करो आप ब्लैक कलर दे दो, इसको मैं कन्वर्ट टू बिटमैप बोलता हूँ। बिटमैप यानी इमेज हो जाएगा। बाद में इसको क्या है बिटमैप में आके ब्लर बोलता हूँ। ब्लर में क्या रखना है, गेशियन ब्लर। इसमें क्या है ब्लर दे देता हूँ। ब्लर दे के इसको प्रीव्यू करो, प्रीव्यू करने के बाद इधर दिखाएगा आपको। इसमें क्या है थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा करता हूँ, ऐसे क्या आप डिस्टेंस ज़्यादा करके आप इसका यूज़ ले सकते हैं। ओके, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है, थोड़ा मीडियम करो, नहीं तो ये लाइन दिखता है इधर, थोड़ा मीडियम रखता हूँ। इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ इसको ओके बोल देता हूँ। ओके बोल के इसको क्या करो, ऐसे प्रेस करो तो वॉल बनता है, वो वॉल जैसा दिखता है। सो इसको आप क्या करो, पेज डाउन कर लो। पेज डाउन करके अभी बहुत डार्क दिख रहा है तो इसको यूनिफॉर्म बोल देता हूँ, ट्रांसपेरेंसी लेके यूनिफॉर्म बोल के आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, ऐसे भी क्या है आप ऐसे रख सकते हैं। ओके, इससे अच्छा क्या है थोड़ा पॉइंट रहा तो और भी अच्छा दिखता है, तो इसलिए क्या है उसको निकाल के इसी को रख देता हूँ मैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अगर इसमें कुछ आपको डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।